बेटा ये Jaipur है, ये Jaipur गंगा जमनी तहजीब का शहर है।
कोरोना महामारी के बीच जहां एक ओर लोग परेशान हैं और मदद की आस में उम्मीद लगाए बैठे हैं, तो एक बड़ी संख्या ऐसे लोगों की भी है जो इस विपत्ति के समय में लगातार सहायता के लिए आगे आ रहे हैं। Jaipur से भी एक ऐसा ही वीडियो सामने आ रहा है जिसमें Jaipur के मुस्लिम विधायक एक महिला का दाह संस्कार करवाते नजर आ रहे हैं।
एक बड़ी दुखद घटना आपको बयान करता हूं मैं कि मेरे बड़ा मेरे बड़े भाई को मैं लेके आज हॉस्पिटल गया था, उनको कोरोना पॉजिटिव है। तो R U H S hospital में जब मैं गया उनकी भर्ती कराने के लिए, तो ये एक छोटी सी मासूम बच्ची वह बहुत बुरी तरह से रो रही थी। ये मैं नहीं जानता कि ये बच्ची कहाँ से है, लेकिन ये दोनों इसके वृद्ध पिता इसके साथ में, इनको ये पता नहीं कि एम्बुलेंस कहाँ से मिलेगी, इनको ये पता नहीं कि अंत्येष्टि के लिए शमशान घाट कहाँ लिया जाया जाएगा। मैंने कहा मैं मेरे भाई का इलाज कराता हूँ। उनको एडमिट कराने के बाद इस बच्ची को मैंने यकीन दिलाया कि बेटा ये Jaipur है, ये Jaipur गंगा जमनी तहजीब का शहर है, तुम चिंता मत करो, मैं आज घर जब ही जाऊंगा जब इनकी मम्मी की अंत्येष्टि हो जाएगी।
दरअसल ये वीडियो कल यानी सोमवार का है, जिसमें विधायक अमीन कागजी शव को मोक्ष धाम तक एम्बुलेंस से ले जाने और महिला के शव के अंतिम संस्कार कराते हुए नजर आ रहे हैं। हुआ यह कि विधायक अमीन कागजी अपने बड़े भाई की कोरोना जांच करवाने के लिए R U H S अस्पताल के बाहर पहुंचे थे, जहां दो बच्चियां बैठकर रो रही थीं। विधायक ने बेटियों से रोने का कारण पूछा तो बेटियों ने बताया कि मां का निधन हो गया है, अस्पताल से मोक्ष धाम तक ले जाने के लिए कोई वाहन उपलब्ध नहीं हो रहा है और मां का अंतिम संस्कार कौन कराएगा, जिस पर बेटियों का रो रो कर बुरा हाल था, जिसे देखकर विधायक अमीन कागजी भावुक हो गए। जिस पर अमीन कागजी ने तत्काल मोक्ष धाम पहुंचाने के लिए एम्बुलेंस करवाई और वे खुद भी मृतक के पति और बेटियों के साथ मोक्ष धाम पहुंचे और अंतिम संस्कार की सारी रस्में पूरी कराईं। Jaipur से ईटीवी भारत के लिए अजीत शेखावत की रिपोर्ट।